आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ऐसी चटपटी मज़ेदार रेसिपी जिसे खावकर आपका पेट तो भरेगा लेकिन नियत नहीं तो हेलो फुटीज मैं सब अफिरोशेक सबस किचन में आप सब का स्वागत है मैं आज इस वीडियो में आप लोगों के लिए बना रही हूँ क्रिस्पी फ्राई डालू इसे आप इफितार के लिए या फिर घर पे आय हुए मेहमानों के लिए या फिर कोई पाटी ही क्यों नहों आप इसे किसे भी वक्त बना सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, ये तने टेस्टे बनते हैं कि बस सोचे नहीं, इसे गर्मा गरम बनाएं और फिर सब की तारीफे पाएं, तो चली बनाते हैं, बहुत ही कुरकुरे क्रिस्पी फ्राइड आलू, क्रिस्पी फ्राइड आलू बनाने के लिए सबसे पहले एए कटोरी में तीन बड़े चमच कॉन फ्लॉर मतलब कॉन स्चार्फ मतलब कॉन फ्लॉर दोनों एक ही इंग्रीडियन्ट है और फिर हम इसमें एड़ करेंगे नमक आप चानिकन पर यूजर करें एक छूटे चमच लाल में Bridge memories और एक छोटा चमा चाट मसाला इन मसालों को हमें कॉन फ्लॉर में अच्छे से मिक्स कर लेना है इसे हम आलू पर कोटिंग के तौर पर यूज करेंगे तो सभी चीजों के अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे और फिर ये मैंने लिए हैं 6 मीडियम साइज के आलू सभी आलू को छिल कर मैंने इस ना मीडियम पीसेज में काट लिए हमें आलू को बहुत ज्यादा छोटे टुकड़ों में नहीं काटना है बस एक आलू को हम 5 या 6 टुकड़ों में काटेंगे उससे ज्यादा नहीं और आलू को जब आफ फ्राइ करना चाहें तब इसे च्छिल कर पीसेज में काटे वरना पहले इसे ही काट के रखने पर आलू हवा की इसे काले काटने लगते है आलू काटने के लिए है वरना पहले से थमन्ड़ प्लो 싸. 20 стपन ने पर निकल जाता है और इतणा ही नहीं है अलू को वॉशत करने के बाद मैंने कीचन टाउल पर रखकर सुखा भी लिया तो अब इसमें हम एड करेंगे कॉन फ्लोर जिसमें अलेडी हमने अपने मसाले मिला कर रखे हुए तो इस ताल से सभी आलू पर आप कॉन फ्लोर डालते जाएं और फिर इसे चमच से चलाते हुए सभी आलू को कोट कर लीजे कॉन फ्लोर से वैसे तो कॉन फ्लोर के भी ज़रूरत नहीं पड़ती है अलू को हम डैरेक गरम तेल में फ्राई भी कर सकते हैं लेकिन मसाले कोट ना होने के वज़े से अलू में टेस्ट नहीं होगा और क्यूंकि कॉन चाच आसानी से कोट हो जाता है तो इसलिए मैं मसाले को कॉन फ्लोर म अब इसे हम फ्राई करेंगे तो गैस पर रखें कड़ाई और कड़ाई में अलू फ्राई करने परका तेल गरम करने और जब तेल पूरितान से गरम हो जाएगा तो गरम तेल में अलू को डाल देंगे पहले इसे हम 3-4 मिनट के लिए मध्याम आज पर फ्राइ करेंगे क्योंकि हमें इसे बहुत क्रिस्पी तलना है और इसे क्रिस्पी फ्राइ करने के लिए थोड़ा तो टाइम लगीगा ही इसलिए शुरुवात में ही तेज आज पर आलू को नहीं तलना है वरना आलू का कलर जो है वो आखिरे में बहुत ही ज्यादा ब्राउन हो जाएगा जिसे के आपके आलू क्रिस्पी फ्राइड आलू कम और जलेवे आलू ज्यादा नज़र आएंगे तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें और आलू को पहले 3-4 मिनट के लिए मध्याम आज पर तले 4 मिनट मध्याम आज पर आलू को फ्राइड करने बाद हम आज को तेज कर देंगे और फिर इसे फ्राइड करेंगे 5-6 मिनट के लिए तेज आज पर और हमें आलू को बीच बीच में चलाते भी रहना है तो इस तान से आप कल्ची से चलाते हुए सब ये आलू को तेज आंच पर फ्राइ करें जब तक आलू बिल्कुल गॉल्डन, ब्राउन और क्रिस्पी ना हो जा इस तारा से ये देखे मेरे आलू ब्राउन और क्रिस्पी हो चुके हैं इस स्टेज पर हमें क्या करना है कि गैस को बंद कर देना है और फिर आलू को गरम तेल में से निकाल कर एब्सॉर्बिंग पेपर पर रखते जाना है तो ये जो तेल है से आप ठंडा हो चाने के बाद छनी से छन कर दुबारा यूज़ कर सकते हैं और फिर आप ये फ्राइ किये हुए आलू की आवाज भी सुन ले तो सुना आपने कितने क्रिस्पी बने हैं मेरी ये फ्राइड आलू अलू प्लेट में सर्फ करने के बाद इस पर हम छिड़केंगे थोड़ असा चाट मसाला पाउडर असाती इस पर गांदिश करेंगे हरे धने की पत्तियां बारी कटी हुई तो लिचे क्रिस्पी फ्राइड आलू बनकर तयार है इसे आप ग्रीन चटनी सेजवन सॉस या फिर कोकम के पान के साथ सर्फ कर सकते हैं आप इसे एक बार कोकम के पान के साथ सर्फ करके देखिए ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है उम्मीद करते हूं फ्रेंड आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो कॉमेंट में ज़रूर बताए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी पगल में दिए के बैल अकन पर भी क्लिक कीजिए जिसके वज़े से आपको मेरी आने मेले हरने वीडियो की जानकरी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी सो थैंक यू सो मच फॉर चिंग मैं वीडियो मिलते अगले वीडियो पर बाबाई